हम शायद बोलते बोलते थक जाएंगे, लेकिन Yashasvi Jaiswal मारते मारते नहीं थकेगा। जी हां, एक और डैडी हंड्रेड, एक और डबल हंड्रेड आ गया है जायसवाल की तरफ से। टेस्ट मैच की हिस्ट्री में कुछ एक सौ सैंतालीस साल अगर आप पीछे चले जाओ, जब से ये टेस्ट मैचेस चल रहे हैं, ऐसा नहीं हुआ कि एक सीरीज में बीस से ज्यादा छक्के लगे हों, और अभी सीरीज बाकी है। Yashasvi Jaiswal जिस तरह से खेल रहे हैं, अब तक हम कह रहे थे वीरेंद्र सहवाग, वीरेंद्र सहवाग, लेकिन अब ऐसा लग रहा है कोई दूसरा खिलाड़ी नहीं है। ये जायसवाल कुछ अलग है, ये बिल्कुल नीडर है। ये इतना नीडर है कि जेमी एंडरसन को बैक टू बैक तीन छक्के लगा दिए। जी हाँ, जेमी एंडरसन जिसके पास एक सौ पिचासी के आसपास टेस्ट मैच का मतलब एक्सपीरियंस है, वो आपके सामने गेंदबाजी कर रहा है। हमने पिछली इनिंग में देखा था, काफी रिस्पेक्टफुली उनको खेल रहे थे, काफी अच्छे से, काफी इज्जत से खेल रहे थे, लेकिन इस बार जब बल्लेबाजी करने आए तो शुरू में इज्जत जरूर दी, लेकिन फिर बाद में कहा कि जी हम अब बड़े हो गए हैं, आप अगर हमें इजी बॉल दोगे, एक लॉली डालोगे तो हम उस लॉली को बाउंड्री के पार पहुंचा देंगे। और कुछ वैसा ही किया जायसवाल ने। तीन बैक टू बैक अगर आप छक्के मारते हो जेमी एंडरसन को, वो दिखाता है कि मतलब you are something, you are something great. और जायसवाल ने जिस तरह से सिक्सेस मारे हैं, मतलब इनके सिक्सेस पर ज्यादा चर्चा इसलिए हो रही है क्योंकि इनका वो अटैकिंग अंदाज एकदम से निकल के आता है। जायसवाल जब शुरू करता है रन मारना तो शुरू में तो ऐसा हुआ कि बड़े इत्मीनान से, बड़े धीरे से, धीरे धीरे सिंगल्स चल रहे थे, और उसके बाद जैसे ही कुछ पचास साठ बॉल के आसपास वो क्रॉस होती है, फिर उसके बाद जो गियर शिफ्ट होता है वो गियर फिर मानो रुकता ही नहीं है। सिक्सेस सिक्सेस सिक्सेस, बीस से ज्यादा छक्के अगर आप एक टेस्ट इनिंग में लगा, एक सीरीज में लगा देते हो और बारह छक्के एक इनिंग में लगा देते हो, तो वो कमाल बेमिसाल जायसवाल ही कर सकता है। जायसवाल ने इस सीरीज में पांच सौ से ज्यादा रन बना लिए हैं और उनके आसपास कोई नहीं है। जी हाँ, आसपास कोई नहीं है जायसवाल के, और जायसवाल ने पचास छक्के भी कंप्लीट कर लिए हैं सिर्फ उनतीस इंटरनेशनल इनिंग में। मतलब हर इनिंग में ऑलमोस्ट डबल छक्के, ऑलमोस्ट दो छक्के हर इनिंग में अगर आप एवरेज निकाल लो तो। और यशस्वी के नाम आज बहुत सारे रिकॉर्ड हुए, बहुत सारे रिकॉर्ड। जैसे ये पहला, अ, मैंने आपको बताया, पहला इंडियन बन गया जिसने दस छक्के एक टेस्ट इनिंग में लगाए हों। फिर उसके बाद, अ, हालांकि इनके साथ साथ रोहित शर्मा भी हैं जो अभी चल रहे हैं, लेकिन इस वाली टेस्ट इनिंग में दस छक्के अभी तक, अभी तक इस ये सीरीज चल रही है इसमें नहीं लगाए, तो यश जायसवाल के आसपास में कोई नहीं है। फिर उसके बाद अगर उनके साथी की थोड़ी सी बात कर लेते हैं जो उनके साथ खड़े थे, आपको सरफराज, वो भी भाई डेब्यू चल रहा है और सामने से जायसवाल को देख करके मस्त एकदम इंप्रेस हो गए और उन्होंने भी आज एक अर्धशतक जोड़ दिया। और ऐसा करने वाले चौथे बल्लेबाज बन गए हैं जिन्होंने अपने डेब्यू पर दोनों इनिंग में हाफ सेंचुरी लगाई। लेकिन बात होगी Yashasvi Jaiswal की, क्योंकि उनके साथ खड़े थे सरफराज, तो उनकी भी मैंने साथ दो लाइन आपको बता दूं। लेकिन Jaiswal, मतलब ये बंदा कुछ अलग है। डबल हंड्रेड इसने दूसरी बार लगाया, पहली बार नहीं दूसरी बार। इससे पहले भी पिछले मैच में एक डबल लगाया, यहां भी एक डबल लगा दिया। सात इनिंग, एक सबसे इंप्रेसिव रिकॉर्ड है जो मैंने यहां पर रखा था आपको दिखाने के लिए। सात टेस्ट खेले हैं कुल मिलाकर अभी तक इन्होंने, तीन सेंचुरी सात टेस्ट में, दो डबल सेंचुरी, एक 150 प्लस स्कोर और दो फिफ्टी। ये स्टार्ट बताता है कि जायसवाल जो है वो रूल करने के लिए आया है। जायसवाल यहां पर रूल करके जाएगा और इस सीरीज में जो कंसिस्टेंसी हमें जायसवाल की तरफ से देखने को मिली है ये कमाल है, ये बेमिसाल है। और अगर बात करूं कि ऐसा करने वाले और कौन-कौन खिलाड़ी हैं जिन्होंने सक्सेसिव टेस्ट में डबल सेंचुरी लगाई है, तो सबसे पहला नाम विनोद कांबली का है, जिन्होंने 92-93 में इंग्लैंड के खिलाफ एक 224 रन लगाए थे और उसके जस्ट अगले जिम्बाब्वे का एक सीरीज था, तो जस्ट बैक टू बैक थे, एक सीरीज के आखिरी मैच में और दूसरा सीरीज के पहले मैच में, एक में 224 लगाए थे और एक में 227 लगाए थे। विनोद कांबली ऐसा करने वाले पहले इंडियन थे। फिर उसके बाद आते हैं किंग कोहली, जिन्होंने श्रीलंका के खिलाफ 2017-18 में 213 रन नागपुर में और फिर 243 रन दिल्ली में लगाए थे। और फिर उसके बाद फास्ट फॉरवर्ड टू 2023-24, जब Yashasvi Jaiswal ने 209 रन इंग्लैंड के खिलाफ वाइजैक में लगाए और फिर 200 रन इंग्लैंड के खिलाफ आज राजकोट में लगाए। तो ये करने वाले तीसरे खिलाड़ी बन गए हैं और ऐसे बहुत सारे रिकॉर्ड जो मैंने आपको बताए जायसवाल ने आज बनाए हैं। और वो रिटायर्ड हट हो, सॉरी रिटायर्ड होकर चले गए थे और फिर फाइनली इनिंग डिक्लेयर कर दी गई, तो एक बड़ी लीड मिल गई है 556 रन की। जायसवाल दो सवा दो सौ रन बना चुके हैं। दूसरी तरफ आपको सरफराज भी not out गए। सरफराज के लिए भी काफी अच्छा टेस्ट मैच रहा है, क्योंकि पहले इनिंग में भी रन आउट भले हो गए थे, पहली इनिंग भी काफी अच्छी खेली थी, दूसरी भी काफी अच्छी खेली, बट जो जायसवाल ने किया है भाई साहब, वो, वो अब जायसवाल के लिए एक इलीट, इलीट लिस्ट में शामिल हो गए, जहां पर विनोद कांबली है, जहां पर विराट कोहली है और फिर सीधा जायसवाल है। तो चलिए देखते हैं कि अब Bazball यहां से क्या करता है, क्योंकि डेढ़ दिन का समय है, 556 रन बनाने हैं। अगर आप अटैकिंग अंदाज में आओगे, उस Bazball अप्रोच से आओगे, तो मुश्किल है कि आप 556 चेज कर पाओ। तो चाहे तो ये मैच ड्रॉ की तरफ जाएगा और अगर Bazball अपने अंदाज में आया तो ये मैच वो हार भी सकते हैं। चलिए देखते हैं कि इस मैच का अंजाम कैसा होता है, लेकिन फिलहाल यशस्वी की पारी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं।